भिंड के अकोडा गाउं की रहने वाली एक बेटी ने अपने पिता के इलाज के लिए सियम शिवराज सिंग चोहान से एक भावुक अपील की है। उसके पिता ब्लैक फंगस के शिकार हैं और उन्हें इंजेक्शन की ज़रूरत है। इसी को लेकर एक बेटी हाथ जोड़ कर सियम शिवराज के साथ मंतरी प्रद्यून सिंग तोमर और जोती रादत्य संधिया से वीडियो जारी कर अपील कर रही है। आख, जबड़ा, नाक और तालू के चार ऑपरेशन हो चुके हैं। इसके बाद भी उनकी हालत में सुधार नहीं है। इलाज के लिए इंजेक्शन की जरुवत पढ़ रही है जो इंजेक्शन राजकुमार शर्मा को लगाया जाना है। इंजेक्शन के लिए बेटी सभी जगह गुहार लगा चुकी है लेकिन उनकी मदद किसी नहीं की। मेरा नाम रेनु है और मेरे पापा का नाम राजकुमार सर्मा है वो इधर अपोलो हॉस्पिटल में एडमिट है। उन्हें लगबक 8-9 दिन हो चुके हैं और उनकी 3 सर्जरी हो चुकी हैं जिसमें उनकी एक जो इनफेक्टिर एरिया था लेफ्ट आई उनकी निकाल दी गई और उसके बाद उनका जो ऊपर का चबड़ा था वो भी निकाल दिया गया सर्थ और डॉक्टर्स का कहना है जो उ ठाइंग्जेक्शन नहीं मिलेंगे दब तक दिख्कत हो जाईगी और फिर उसके बाद इंजेक्शन अवेलबल नहीं ऐन सरो ऑस्पिटल में मैं बहुत लोगों से बात करीne वहीं देवास की एक बेटी ने भी CM शिवराथ से ब्लैक फंगस के इंजेक्शन उपलब्द करानी की अपील की है मैं स्निया गुप्ता मौंबे ऑस्पिटल में एड्मीट हूँ मेरा शिवराशीन जी मामा जी से नहीं मोधी जी से जो प्रदान बंतरी है उनसे निवेदन है कि मेरे लिए इंजेक्शन जो है वह आप अवेलेबल करवाई है बिना इंजेक्शन के मेरी तबेद ज्यादा खरा हो रही है मुझे इंजेक्शन कहीं से नहीं मिल पा रहे हैं मेरा इलाज नहीं हो पा रहा ऐसा ही से तो आप प्लीज इंजेक्शन से अवेलेबल करवाई है तागी मेरा इलाज हो सकते चल्दीजन